दोस्तों, जब से Shiba Inu ने अपना ShibaTorch Shiba burn mechanism जो है लॉन्च किया है, तब से ही यार लोगों के मन में एक तरीके से बहुत ज़्यादा जिज्ञासा है कि आखिर Shiba Inu का प्राइस कैसे बढ़ेगा और Shiba Inu का जो टॉर्च है, ShibaTorch, वो 500 Trillion शिबा बर्निंग यहाँ पर अगले पाँच साल में करने वाला है। तो क्या ये पॉसिबल है, और पॉसिबल है तो कैसे करेगा, और करेगा तो फिर एक्चुअल में Shiba Inu की प्राइस कहाँ होगी और हम कहाँ पर ट्रेड कर रहे होंगे, हम कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहे होंगे, यानी कि हम क्या करोड़पति बन गए होंगे या लखपति बन गए होंगे फिर, या हमारा पोर्टफोलियो कितना चेंज हुआ होगा। आज इसी के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि ShibaTorch जब से लॉन्च हुआ है ना, ShibaTorch के ऊपर काफ़ी कमेंट्स मेरे पास आए हैं कि सर ShibaTorch को डिटेल में थोड़ा अच्छे से समझा दो ताकि हम लोगों को समझ सके कि आखिर ShibaTorch है क्या। तो आज के इस Video में हम यही बताएंगे ShibaTorch के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन, और इस बर्निंग के कॉन्सेप्ट को भी समझ के आपको बताएंगे कि कैसे आप करोड़पति यहाँ पर बन सकते हैं Shiba Inu की मदद से। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना। तो बात करते हैं अट्ठारह अगस्त के आसपास की, तब Shiba Inu का जो ShibaTorch का बर्न मैकेनिज्म, बर्न पोर्टल है, ये लाइव हुआ था। और उससे पहले अगर हम देखें तो जो शिबा हार्ड फोर्क है उसे लॉन्च किया गया था, और ये दोनों ही कॉन्सेप्ट कहाँ पर, शिबेरियम पर लाइव हुए थे, जो इसका लेयर टू सोल्यूशन है वहाँ पर। और तब से ही यार ShibaTorch बर्न पोर्टल की मदद से Shiba Inu अपनी भारी भरकम सप्लाई को कम करने के ऊपर कम्युनिटी काफ़ी उत्साहित है। अभी परसों की एक Video है जिसमें मैंने बताया था कि कैसे ShibaTorch का असर यहाँ पर दिखने लग चुका है, और ShibaTorch ने 24 घंटे के भीतर ही Shiba Inu के लगभग सिक्स बिलियन सिक्स बिलियन टोकन को बर्न किया था, जो कि बड़ी न्यूज़ थी। और ये न्यूज़ केवल ShibaTorch की मदद से ही वो बर्न हुए थे टोकन, यानी कि उससे पहले तक जो भी बर्निंग होती थी Shiba Inu की वो मैकेनिकली तौर पर नहीं होती थी, वो केवल मैनुअली तौर पर होती थी और उसको लेकर काफ़ी यार लंबा टाइम पीरियड लगता था। लेकिन बर्न पोर्टल के लॉन्च होने से ये काम मिनटों में होने लग चुका है। तो आने वाले समय में इसको और ज़्यादा बड़े पैमाने पर करना है। और कल या परसों का एक Video था जिसमें लूसी ने स्पष्ट तौर पर कहा था और कम्युनिटी को लेकर आह्वान किया गया था कि आपको यार जो ShibaTorch है उसका फ़ायदा उठाना चाहिए और आ, कहीं ना कहीं सहयोग करना चाहिए जिससे Shiba Inu की प्राइस हम बढ़ा सकें। यानी कि उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि Shiba Inu की जो बर्निंग है उसको अगर हमें करना है और शिबा की सप्लाई को कम करना है तो आपको बर्न प्रोसेस में हिस्सा लेना पड़ेगा। और बर्न प्रोसेस में हिस्सा लेने के लिए यही था कि आपको अपने जो भी टोकन है उसको बर्निंग के लिए भेजना पड़ेगा। और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप एक काम कर सकते हैं कि जो इसका लेयर टू समाधान है शिबेरियम, उसमें आप योगदान दे सकते हैं, यानी कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजेक्शन के लिए प्रेरित कर सकते हैं या फिर खुद भी कर सकते हैं, क्योंकि बताया गया था कि शिबेरियम पर जितने ज़्यादा ट्रांजेक्शन होंगे उतनी ज़्यादा गैस फीस निकलेगी। उस गैस फीस का सत्तर परसेंट यूज़ बॉन्ड टोकन के द्वारा शिबा खरीदने में किया जाएगा और उन शिबा टोकन को खरीद कर फिर वापस सप्लाई में नहीं भेजा जाएगा, उनको डेड वॉलेट में भेज दिया जाएगा, यानी कि उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। और ऐसे Shiba Inu की सप्लाई यहाँ पर कम होगी, जिससे Shiba Inu का प्राइस बढ़ेगा। कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आ चुका होगा कि किस टाइप से ShibaTorch काम करता है। यानी कि यहाँ पर होता क्या है कि शिबेरियम पर जितने भी ट्रांजेक्शन होंगे, जो गैस फीस निकलती है, क्योंकि ट्रांजेक्शन, हर ट्रांजेक्शन पर एक शुल्क लिया जाता है शिबेरियम द्वारा, उस शुल्क को हालांकि बहुत कम है अन्य ब्लॉकचेन की तुलना में, पर वो जो शुल्क है उससे क्या होता है, उसको गैस फीस कहा जाता है और उस गैस फीस को बॉन्ड टोकन में रखा जाता है। फिर उन बॉन्ड टोकन की मदद से शिबा टोकन खरीदे जाते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट गैस फीस का यूज़ यहाँ पर नहीं किया जाता है, केवल सत्तर परसेंट गैस फीस जो रहेगी उससे शिबा टोकन खरीदे जाएंगे और फिर वो खरीद कर उनको निष्क्रिय कर दिए जाएंगे, यानी कि उनको समाप्त कर दिए जाएंगे, डिलीट कर दिए जाएंगे। और इससे क्या होगा, सप्लाई में वापस वो कॉइन आएंगे नहीं, जिससे सप्लाई यहाँ पर कम होती जाएगी। अब यहाँ पर सवाल आता है कि क्या Shiba Inu पाँच साल में ShibaTorch की मदद से Shiba Inu की सप्लाई में 500 Trillion की कमी कर सकता है? तो यार इसका जो मैं जवाब दूँ ना, ये यार बहुत कठिन काम है और ये इतनी आसानी से पॉसिबल नहीं होगा, रियल बता रहा हूँ। इसके पीछे जो रीज़न यहाँ पर ये है कि देखिए, पहली बात तो 500 Trillion शिबा टोकन बहुत बड़ी संख्या होती है और इतनी बड़ी संख्या की सप्लाई को बर्न करने के लिए बहुत ज़्यादा बॉन्ड टोकन की और गैस फीस की आवश्यकता रहेगी। और वर्तमान के परिदृश्य से देखें तो जो शिबेरियम है उस पर जो जितने भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं ना, वो इतने नहीं है, वो इनफ नहीं है कि यार उनकी गैस फीस से जो है शिबा टोकन खरीद के उनको बर्न कर दिया जाए। तो यहाँ पर अगर इतने बड़े पैमाने पर शिबा टोकन को बर्न करना है तो यहाँ पर शिबेरियम पर ट्रांजेक्शन बढ़ाने पड़ेंगे, शिबेरियम पर ट्रांजेक्शन बढ़ेंगे तब जाके गैस फीस निकलेगी। और अभी मेरे हिसाब से ब्लॉकचेन ये इतना बड़ा नहीं हुआ है कि यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन है इतनी बड़ी मात्रा में जाए। वर्तमान के परिदृश्य से देखें तो यहाँ पर बहुत कम ट्रांजेक्शन है। अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ तो कितने ट्रांजेक्शन आते हैं शिबा टो शिबा शिबेरियम पर, तो आपके सामने यहाँ पर डेटा कुछ निकल कर आया है जिस पर शिबेरियम पर जितने भी ट्रांजेक्शन होते हैं उनका डेटा है यहाँ पर।
वेट, तो यहाँ पर देख सकते हैं डेली ट्रांजेक्शन बताया गया है। अगर आप देखेंगे तो 4000 डेली ट्रांजेक्शन है जो कि बहुत कम हो चुके हैं। टोटल ब्लॉक यहाँ पर हो चुके हैं 6 मिलियन है ना, से ज़्यादा ही है, मतलब 68 लाख और सेवेंटी सिक्सटी नाइन लाख हम मान सकते हैं। टोटल ट्रांजेक्शन देखें तो 418 मिलियन तक टोटल ट्रांजेक्शन, और गैस फीस आप देख सकते हैं कितनी कम ली जाती है, इतनी ही कम। टोटल एड्रेस भी अगर देखेंगे तो 18,15,000 के आसपास है। और यहाँ पर कुछ लेटेस्ट ब्लॉक और लेटेस्ट ट्रांजेक्शन हुए हैं जिनकी गैस फीस आप बोन टोकन में आप देख सकते हैं। ये इतनी गैस फीस ली गई है इनसे, मतलब एक ट्रांजेक्शन इतना बड़ा हुआ है और उससे जो गैस फीस ली है मात्र point zero zero two four seven bone. अब आप देखिए 100 जब बोन टोकन होंगे ना गैस फीस में इकट्ठे, तब जाके उनका पिचहत्तर परसेंट का यूज़ शिबा टोकन को ख़रीदने में किया जाएगा। अब आप समझ सकते हैं कि वो जो ट्रांजेक्शन हो रहे हैं इतने बड़े बड़े, उनसे जो गैस फीस है बहुत कम ली जा रही है, क्योंकि शिबेरियम नया ब्लॉकचेन है, इसलिए जो है आपका सोलाना ब्लॉकचेन, इथेरियम ब्लॉकचेन से यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन फीस है वो काफ़ी कम है, क्योंकि नया है इसलिए पॉपुलर बनाना है। तो गैस फीस जितनी बढ़ाना है तो उसके लिए यहाँ पर टोटल ट्रांजेक्शन बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है, डेली ट्रांजेक्शन बढ़ाने पड़ेंगे, तब जाके यहाँ पर कुछ होगा। और वर्तमान के परिदृश्य से देखें तो ट्रांजेक्शन बहुत ही कम हो चुके हैं। एक टाइम था जब मिलियंस में ट्रांजेक्शन होते थे और अब तो थाउजेंड में ट्रांजेक्शन पर चले गए हैं डेली। तो ये भी एक कारण है कि यार मार्केट में शिबेरियम का जितना असर पड़ेगा, और इसीलिए कल लूसी ने एक आह्वान किया था कि यार ज़्यादा से ज़्यादा लोग शिबेरियम पर ट्रांजेक्शन करो जिससे कि गैस फीस निकले और हम बर्निंग में बड़ा चेंज ला सके, और यहाँ पर इसी के ऊपर है। अब तीसरा एक बड़ी यहाँ पर अपवाद है कि क्या सर चलो मान लेते हैं कि शिबा तेज़ी से अपनी बर्निंग कर लेता है, सप्लाई कम करता है, तो क्या हम करोड़पति बन सकते हैं? तो यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि देखिए अगर यहाँ पर जो शिबेरियम है शिबा टॉर्च की मदद से बर्निंग करता है और बर्निंग से सप्लाई कम होती है, तो उससे आपके जो है पोर्टफोलियो के परसेंटेज पर ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा। मतलब अगर डायरेक्ट की बात करूँ तो डायरेक्ट सप्लाई कम होने से आपका पोर्टफोलियो नहीं बढ़ जाएगा, उसकी वैल्यू वही रहेगी, भले वो रुपए बढ़ता जाएगा आपका, लेकिन जो return of percentage of return है वो वहीं का वहीं रहेगा। यानी कि जितना भी आपका इन्वेस्ट है उसके ऊपर जो रिटर्न मिलना है वो वहीं का वहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर सप्लाई कम हो रही है और डिमांड बढ़ रही है, ना कि आपका पोर्टफोलियो बढ़ रहा है। आपका पोर्टफोलियो कब बढ़ता है? जब यहाँ पर इन्वेस्टर बढ़ते हैं और प्राइस को बढ़ाते हैं। वो यहाँ पर सप्लाई कम होने से यहाँ पर जो है इसकी डिमांड बढ़ गई। इसको ऐसे समझ सकते हैं कि एक टाइम हमारे पास कुछ मान लेते हैं कि दस आलू है, ठीक है, दस टमाटर है दस, और दस टमाटर की वैल्यू मान लेते हैं कि दस रुपये है, एक रुपये का एक टमाटर, ठीक है। अब मान लेते हैं तीन टमाटर हमने उसको फेंक दिया, तो अब जो सात टमाटर की वैल्यू है वो भी दस रुपये ही है, ठीक है, लेकिन पर टमाटर की वैल्यू बढ़ चुकी है यहाँ पर। उसी टाइप से अगर और हम तीन टमाटर फेंक देंगे तो मात्र चार टमाटर बढ़े, बचेंगे और चार टमाटर की वैल्यू भी दस रुपये ही है। तो इन्वेस्टर जिसके पास वो टमाटर है ना, उसके दस रुपये के दस रुपये ही है, लेकिन बस टमाटर की, प्रत्येक टमाटर की वैल्यू बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर प्रत्येक शिबा कॉइन की वैल्यू बढ़ती जाएगी, ना कि आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू बढ़ेगी। यहाँ पर इस टाइप से इसको समझ सकते हैं। तो हालांकि यहाँ पर पोर्टफोलियो कैसे बढ़ेगा, शिबा बर्निंग से आप करोड़पति कैसे बनेंगे, क्योंकि जब बर्निंग होगी ना तो जीरो किल होगी, जीरो किल होने से इन्वेस्टर इसकी तरफ आकर्षित होंगे और उससे शिबा को खरीदेंगे तो वहाँ से आपको फ़ायदा मिलेगा। तो इसलिए कहते हैं कि बर्निंग होगी तो इन्वेस्टर ज़्यादा आकर्षित होंगे और वो पॉपुलर बनेगा Shiba Inu, तो आपको फ़ायदा होगा। तो इनडायरेक्टली होगा लेकिन डायरेक्टली बर्निंग से नहीं होगा। तो इस टाइप से कॉन्सेप्ट को समझो। हालांकि ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार।